Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer. Astron Unisex Salon, Kacheri Road, Ajmer. Salon जो आपको देता है स्टाइल।
बहुत खुश हूँ यहाँ आकर। मेरा स्पिरिचुअल विज़िट पूरे देश भर में चलता है। मैं आ, मैंने काफ़ी बार भी सोचा था कि मैं आऊँगा और मैंने इस बार इस समय निकाला है। मैं बहुत खुश हूँ, बहुत रिस्पेक्ट मिला, बहुत प्यार मिला और मैंने ये नहीं किया कि चादर भेजूँ, मैंने सोचा मैं अपने आप ही आऊँ और चादर अपने आप ही चढ़वाऊँ और <clears throat> चढ़ाऊँ और मतलब कि यहाँ से ब्लेसिंग्स लूँ और अपने बच्चों को दूँ और अपने परिवार को दूँ और जितने लोगों से मिलूँ। दुआ थी कि अमन और शांति बनी रहे देश भर में, वो ज़रूरी है।
सर प्रियंका गांधी की सुरक्षा में चूक हुई एक तरह से।
देखिए, सुरक्षा का तो माहौल बहुत ही ज़रूरी और चिंतित चिंता की बात है हमारे देश भर में। सारे महिलाओं को लग रहा है कि वो असुरक्षित है, मतलब सुरक्षा की हमें बिल्कुल सोच विचार करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा कि मतलब कि हर महिला सुरक्षित रहे और मतलब कि हर व्यक्ति को, जितने भी आदमी हैं कि अगर उनको लगे कि कोई मुश्किल में है कि अपना जाके उनकी मदद करें और उनको देखें कि वो सुरक्षित घर पहुँचे। और जैसे ये हैदराबाद में हुआ है, बहुत गलत हुआ है और मुझे लगा है कि हैदराबाद में हुआ है पर यहाँ तक इसकी पुकार है और हर महिला, हर बच्चे उठ रहे हैं और सब जगह जा रहे हैं कि मतलब कि इस तरीके का बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब अगर ऐसे इंसिडेंट होते हैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब बदलाव का समय बहुत ज़रूरी है और जब तक लॉ से, जब तक पुलिस से डरेंगे नहीं तब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी। तो अगर कोई गलत होता है तो एकदम उसका असर होना चाहिए कि एकदम का, कानून उसका फैसला दे।
सर एकदम से घर के अंदर तक एसयूवी आ गई आप लोगों के बीच सुरक्षा में।
देखिए, अब मैं यही बोलूँगा कि जो सिक्योरिटी दी जाती है ना, कोई रीज़न के लिए दी जाती है। हम लोग नहीं कहेंगे कि यार हमें ये सिक्योरिटी चाहिए, उस लेवल की चाहिए। वो जो थ्रेट परसेप्शन होता है वो उसका कोई मायने होती है। उसके मतलब कि वो सोच विचार करके कि चलो ठीक है, इस लेवल की होनी चाहिए क्योंकि ये ये हुआ है और उसके बाद वो प्रोवाइड की थी। एक आप अगर पार्लियामेंट में बिल बदल देंगे, ये नहीं है कि उसके वजह से मतलब कि अब सिक्योरिटी भी बदल दो, अब उनके ऊपर वो खतरा नहीं है। दूसरी बात, अगर आप कहेंगे अब ये गाड़ी थी, वो गाड़ी थी, या गाड़ी अंदर आई है और लोग उतरे हैं और वो खुद हैरान है कि कैसे अलाउ किया गया है, क्या है, और वहाँ सब कह रहे हैं हमसे गलती हुई है और वो उसको बदल दिया, इसको बदल दिया। अब ये थोड़ा ना कि मतलब कि इस तरीके से ये ये संभाल नहीं पा रहे हैं। पर ठीक है, मतलब वो हादसे के ऊपर हादसे होते रहेंगे, चाहे देश भर में या हमारे घर में। और मतलब फिर वो वो डिसाइड करेंगे।
सर, लैंड डील मामले में काफ़ी आपसे जांच भी हो गई, सब कुछ हो गया।
देखिए क्या होता है कि बहुत समय से ये चलता आ रहा है, मेरे ऊपर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाए जाते हैं और हर एजेंसी मेरे को बुलाती है, मैं हमेशा जाता हूँ, कोऑपरेशन पूरा करता हूँ, जो मेरे से मांगा जाता है देता हूँ, जो पूछा जाता है मैं उसके जवाब देता हूँ। पंद्रह बारी बुलाया, ग्यारह घंटे बिठाए पर पर सिटिंग में, और मतलब कि टॉयलेट जाता हूँ तो वहाँ पीछे कोई आता है, ठीक है, और लंच के लिए दिया जाता है तो बीस मिनट आधा घंटा। और अगर मेरे को विदेश अपने अपने हेल्थ के लिए जाता हूँ, छः हफ्ते के लिए दिया जाता है, मैं दो हफ्ते में वापस आ जाता हूँ। हर तरीके से आ, मैं कोऑपरेशन करता हूँ, क्योंकि मैं कानून का पूरा भरोसा करता हूँ कि जो भी होगा बिल्कुल कानून के मुताबिक बिल्कुल सही होगा, क्योंकि कोई गलती की नहीं है और सात साल आठ साल से चला आ रहा है ये। और जब भी बुलाया जाएगा, कहीं भी देश भर में बुलाया जाएगा, मैं जाऊंगा और बिल्कुल सच का सच उबलेगा, सब सच ऊपर आएगा।
सर, आखिरी सवाल, निर्भया से लेकर प्रियंका तक क्या करने की ज़रूरत है कि ये रुके? क्योंकि हम बहुत वक्त हो गया, हम सब लगातार देखते रहे पर कुछ भी बदला बदल नहीं पाते।
यह देखिए, यहाँ हो या मतलब विदेश में हो, अगर आप देखेंगे कोई इस तरीके का आ, सोच, जब कोई सोच भी ऐसे बनाता है कि इस ये चीज़ करके या कोई ऐसे हादसा करके निकल जाएंगे, वो होता ही नहीं है। बिल्कुल इंस्टेंट वहाँ जजमेंट होती है। डर और खौफ लगा रहता है कि यार अगर हमने कभी किया तो सीधा परेशानी आ जाएगी, उनको जो भी उनको सज़ा है सज़ा हाथ के हाथ मिलेगी कि कोई और कर ना पाए। तो जब तक ये नहीं होगा और केस के ऊपर केस चलते रहेंगे, निर्भया का सात आठ साल से चल रहा है, कुछ भी नहीं हुआ है, तो जब तक ये सब चलता रहेगा तो वो कह रहे हैं चलो यार यहाँ काम तो है नहीं, तो वहीं जाके दो दो समय की रोटी मिल जाएगी अंदर जाके, या कुछ ऐसे सोच विचार है कि क्योंकि सबके पास काम भी नहीं है। तो अगर आप देखेंगे ये आपको लॉ, फेयर ऑफ लॉ बहुत ज़रूरी है। जो पुलिस के ऊपर जो अगर तो, सीधा कदम लेते हैं कि उनको सबसे सख्त सज़ा दी जाए, वो बदलाव आप देखेंगे सीधा होगा।
शुक्रिया
सर, जीडीपी दिन ब दिन गिरती जा रही है भारत की, तो उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, अभी मैं यही बोलूँगा कि किसी के पास काम नहीं है और गवर्नमेंट को बहुत करना पड़ेगा, लोगों को सहायता देनी पड़ेगी, तभी आपको बदलाव दिखेगा। और मतलब कि अभी तो मैं खाली सुरक्षा के बारे में मैं सोच रहा हूँ ज़्यादातर कि जो हो रहा है बहुत गलत हो रहा है, और जितने हम जितने भी लोग होंगे बगैर बेरोज़गार होंगे, आप देखेंगे कि ऐसी परेशानियां बढ़ेंगी, और वो बढ़ेंगी क्योंकि मतलब कि गवर्नमेंट कुछ भी नहीं कर रही है लोगों के काम के लिए और उनके सुविधा के लिए।
सर, राहुल बजाज के बयान से कितना सहमत?
अब देखिए, एक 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 करके सब लोग उठेंगे, बोलेंगे ये गलत हो रहा है जो माहौल है, और चाहे सुरक्षा हो या डर का माहौल है, ये ज़्यादा देर चलने नहीं वाला है।